हेलो दोस्तों, target UPSC current affairs MCQ practice series के राजव्यवस्था खंड में आपका स्वागत है। अभ्यास का अभ्यास अद्भुत परिणामों की गारंटी देता है। जीत का रहस्य और आत्मविश्वास की उत्पत्ति अभ्यास में ही निहित होती है। तो चलिए ले चलते हैं अभ्यास से विश्वास और विश्वास से सफलता की ओर राजव्यवस्था एमसीक्यू के इस प्रैक्टिस सीरीज के इस सेशन के माध्यम से। आइए चलते हैं पहले प्रश्न की तरफ। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन, दल बदल से प्रभावित होने वाली अयोग्यता के संबंध में किसी भी प्रश्न का निर्णय सदन के पीठासीन अधिकारी के द्वारा किया जाएगा। दूसरा कथन है कि हो तो होलोहन मामले उन्नीस सौ बानवे के बाद सर्वोच्च न्यायालय ने घोषणा की कि पीठासीन अधिकारी का निर्णय अंतिम है और किसी भी अदालत में उस पर सवाल नहीं उठाया जा सकता। अब आपको इन दोनों कथनों के आधार पर सही विकल्प का चयन करना है। आपके सामने है विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों, या विकल्प डी ना तो एक न ही दो। तो आइए देखते हैं इसकी व्याख्या। दरअसल सदन का अध्यक्ष जो होता है उसकी भूमिका होती है कि सदस्यों समग्र रूप से सदन और उसकी समितियों की शक्तियों और विशेषाधिकारों का वो एकमात्र प्रतिनिधि होता है, एक, एकमात्र संरक्षक होता है। सदन का जो अध्यक्ष होगा वो सदन का अध्यक्ष तो है ही, साथ ही साथ वो प्रधान प्रवक्ता भी होता है। सदन में जो सामूहिक मत होता है उस सामूहिक मत का वो प्रतिनिधित्व भी करता है। साथ ही आप देखेंगे दल बदल से उत्पन्न जो अयोग्यता की स्थिति आएगी, अर्थात दल बदल के आधार पर किसी को अगर अयोग्य ठहराना है तो उससे संबंधित किसी भी प्रश्न का निर्णय स्पीकर द्वारा किया जाना है। अतः इस लिहाज से आप देखेंगे तो जो पहला कथन कहता है कि दल बदल से प्रभावित होने वाली अयोग्यता के संबंध में किसी भी प्रश्न का निर्णय सदन के पीठासीन अधिकारी द्वारा किया जाएगा, तो ये बिल्कुल सही है कथन। अगला अगर देखें तो दसवीं अनुसूची जो कहती है, दसवीं अनुसूची में क्या है, उसके तहत अयोग्यता के मामलों में, संसदीय मामलों में जो अध्यक्ष का निर्णय अंतिम और बाध्यकारी होता है, लेकिन जिसे सामान्यतः न्यायालय में चुनौती तो नहीं दी जा सकती। इस प्रकार अध्यक्ष सदन में मध्यस्थ के रूप में भी कार्य करता हुआ हमको दिखाई देता है। लेकिन जो उन्नीस सौ बानवे में किहोतो होलोहन बनाम जाचिल्लू मामला सर्वोच्च न्यायालय में गया, तो वहां पर सर्वोच्च न्यायालय ने अपना यह मत दिया कि जो दसवीं अनुसूची है उसके तहत सदस्यों की अयोग्यता के संबंध में सदन के अध्यक्ष के निर्णय को भी न्यायालय के समक्ष चुनौती दी जा सकती है। इस लिहाज से जो दूसरा कथन है कि इस मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने घोषणा की कि पीठासीन अधिकारी का निर्णय अंतिम है और किसी भी अदालत में उस पर सवाल नहीं उठाया जा सकता, दरअसल यह गलत हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर कोर्ट ने यह कहा था कि इसके समक्ष इसको चुनौती सर्वोच्च न्यायालय में या कहीं भी इसको चुनौती दी जा सकती है। तो इस लिहाज से आप देखें तो पहला कथन सही है, दूसरा गलत है। इस लिहाज से विकल्प के लिहाज से देखें तो ए विकल्प सही हो जाता है। अब देखिए, सदन के अगर संचालक की बात हम करें तो इसकी कार्यवाही को विनियमित करने के लिए सदन में व्यवस्था और मर्यादा बनाए रखना भी इसका काम होता है और अध्यक्ष को बहस के लिए अवधि आवंटित करने का भी अधिकार होता है। साथ ही सदन के सदस्यों को अनुशासित रखने का अधिकार भी अध्यक्ष के पास होता है। साथ ही वो सदन में विभिन्न जो समितियां होती हैं उन समितियों द्वारा जो निर्णय लिए गए होते हैं उन निर्णयों को रद्द करने की क्षमता, रद्द करने का भी वो अधिकार रखता है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से लोकसभा लोकसभा की शक्ति के संदर्भ में विचार करना है। जो तीन कथन दिए गए हैं लोकसभा की शक्ति के संदर्भ में, उसके संबंध में आपको विचार करना है और सही विकल्प का चयन करना है। यह बताना है कि इन कथनों में से कितने कथन सही हैं। अब कथन क्या है, तो पहला कथन है कि संघ और समवर्ती सूची में शामिल मामलों पर कानून बनाता बनाता है। लोकसभा क्या संघ और समवर्ती सूची में शामिल विषयों पर कानून बनाता है? साथ ही धन और गैर धन विधेयक पेश और अधिनियमित कर सकता है। क्या लोकसभा में धन और गैर धन विधेयक को पेश और अधिनियमित किया जा सकता है? साथ ही भारत के उपराष्ट्रपति को हटाने की प्रक्रिया भी यहां से शुरू की जा सकती है कि नहीं की जा सकती है? इन तीनों ही कथनों का परीक्षण आपको करना है और सही विकल्प का चुनाव करना है। तो देखिए, दरअसल भारत का जो संविधान है वो संघ तथा राज्यों के बीच विभिन्न विषयों पर विधायी अधिकार को अगर पहले कथन के लिहाज से हम विचार करें तो विधायी अधिकारों को सातवीं अनुसूची में तीन विभिन्न सूचियों की बात की गई है। कौन कौन सी सूचियां हैं? तो संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। आपको पता है कि संसद के दोनों सदन हैं, लोकसभा और राज्यसभा, तो इनको संघ सूची में शामिल विषयों पर कानून बनाने का विशेष अधिकार है। अर्थात संघ जो है वो संघ सूची के अंतर्गत जो शामिल विषय है उस पर कानून बनाने का अधिकार रखता है। इसमें कौन कौन से मामले आते हैं? तो चाहे वो रक्षा का मामला हो, सशस्त्र बल का मामला हो, संचार हो, डाक तार हो, विदेश व्यापार हो, इस तरह के मामले संघ सूची में शामिल होते हैं जिसमें लोकसभा और राज्यसभा को इस पर अधिकार प्राप्त होता है। जबकि जो समवर्ती सूची होती है जिसमें आप देखेंगे कई ऐसे विषय हैं जैसे आपराधिक एवं नागरिक प्रक्रिया हो गई, विवाह हो गया, तलाक हो गया, आर्थिक और विशेष योजना, ट्रेड यूनियन हो गया, बिजली, समाचार पत्र, किताबें, शिक्षा, जनसंख्या नियंत्रण, परिवार नियोजन, ये जो विषय हैं समवर्ती सूची के विषय हैं। इसके मामले में संसद और राज्य विधानमंडल दोनों कानून बना सकते हैं। मतलब संसद के द्वारा भी बनाया जा सकता है और राज्य विधानमंडल के द्वारा भी इस पर कानून बनाया जा सकता है। तो इस लिहाज से अगर आप देखें तो पहला कथन जो है वो सही प्रतीत होता है, क्योंकि संघ और समवर्ती सूची में जो शामिल विषय हैं इसमें लोकसभा को ये शक्ति मिल रही है कि इस पर वो अपना अधिकार रखता है। अब देखिए दूसरा कथन की, दूसरे कथन की जहां तक बात है तो वो कहता है कि धन और गैर धन विधेयक पेश और अधिनियमित किया जा सकता है कि नहीं लोकसभा में। अब इस पर विचार करें तो दरअसल आप देखेंगे कि जो अनुच्छेद 110 है, कौन सा अनुच्छेद? 110, अगर इसके तहत आप देखेंगे तो जो, जो धन विधेयक के मामले से संबंधित है, इसमें यह कहा गया है कि केवल धन विधेयक जो है वो लोकसभा में पेश किया जा सकता है, उसको राज्यसभा में पेश नहीं किया जा सकता। तो लोकसभा में ही धन विधेयक पेश किया जाता है, राज्यसभा में नहीं किया जा सकता है। जबकि जो गैर धन विधेयक होते हैं वो संसद के किसी भी सदन यानी लोकसभा में भी चाहे तो राज्यसभा में भी पेश किया जा सकता है। इस लिहाज से अगर आप देखें तो दूसरा कथन भी सही प्रतीत होता है। और आगे अगर आप देखें, तीसरे कथन की बात करें तो राज्यसभा जो होती है वो अकेले ही उपराष्ट्रपति को हटाने की पहल कर सकती है। तो राज्य, यहाँ पर आप देखें भारत का जो उपराष्ट्रपति है इसको अगर हटाने की प्रक्रिया की बात करें तो यहाँ पर लोकसभा का अधिकार नहीं है। यहाँ पर देखिए राज्यसभा में ही यह अधिकार निहित है कि वो अकेले उपराष्ट्रपति को हटाने की पहल कर सकती है। तो देखिए उपयुक्त में से कितने कथन सही हैं पूछ रहा है, अर्थात कथनों की संख्या पूछ रहा है कि एक कथन सही है, दो कथन सही कि तीन कथन सही है। तो आपको संख्या के लिहाज से इसमें कंफ्यूज मत होइएगा। तो इसमें केवल दो कथन सही है, पहले और दूसरे कथन सही है। इस लिहाज से विकल्प आप देखेंगे तो विकल्प बी इसमें सही होगा। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या तीन, एंग्लो इंडियन के प्रतिनिधित्व के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एंग्लो इंडियन के संदर्भ में कुछ कथन दिए गए हैं, दो कथन, इनके आपको विचार करना है और सही विकल्प का चयन करना है। पहला कथन, राष्ट्रपति लोकसभा में एंग्लो इंडियन समुदाय से दो सदस्यों को नामांकित कर सकते हैं यदि उनका पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं है। दूसरा कथन कहता है कि राज्य का राज्यपाल जो है वो राज्य विधानसभा में एंग्लो इंडियन समुदाय से एक सदस्य को नामांकित कर सकता है। अब इसमें से आपको बताना है केवल एक सही है, केवल दो सही है, एक या दो दोनों सही है या दोनों ही नहीं सही है। तो दरअसल देखें, इसकी अगर व्याख्या को हम देखें तो अनुच्छेद तीन सौ छाछठ दो के तहत एंग्लो इंडियन को परिभाषित किया गया है और साथ ही आप देखें इसमें यह कहा गया है कि जो एंग्लो इंडियन वह व्यक्ति होता है जिसका पिता या पुरुष वंश में से कोई अन्य पूर्वज यूरोपीय मूल का है या था, लेकिन जो भारत के क्षेत्र में फिलहाल अधिवासित है और जिसका जन्म ऐसे माता-पिता के क्षेत्र में हुआ है जो आदतन वहां के निवासी हैं और केवल अस्थायी उद्देश्य के लिए वहां स्थापित नहीं है, कहीं और स्थापित। तो देखिए संसद द्वारा पारित जो एक सौ चौथा संविधान संशोधन अधिनियम था उसने भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इकतीस, अनुच्छेद 331 जो था और अनुच्छेद 333, इन दोनों ही अनुच्छेदों के तहत एंग्लो इंडियन सदस्यों के लिए आरक्षण को पूरी तरह से समाप्त कर दिया था, ये आपको ध्यान रखना होगा। और अनुच्छेद 331 जो था वो क्या था, तो एंग्लो इंडियन समुदाय से दो सदस्यों को लोकसभा में नामांकित करने की राष्ट्रपति की शक्ति से ये संबंधित था।
और राज्य की विधानसभा में एंग्लो इंडियन समुदाय से एक सदस्य को नामांकित करने की राज्यपाल की शक्ति से ये संबंधित था। तो फिलहाल आप देखेंगे तो नामांकन के रूप में जो एंग्लो इंडियन के लिए आरक्षण 25 जनवरी 2020 को समाप्त हो गया, क्योंकि संशोधन अधिनियम समुदाय के लिए सुविधा आरक्षण का विस्तार अब नहीं करता है। अतः कथन न तो एक सही होगा और न तो दो सही होगा, और इस, इस लिहाज से अगर विकल्प देखें तो विकल्प डी सही होगा। आगे चले अगले प्रश्न की तरफ। तो अगला प्रश्न है कि राज्यपाल और केंद्र सरकार के कार्यालय के बीच संबंधों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अब आपको देखना है कि राज्यपाल और केंद्र सरकार के कार्यालय के बीच जो संबंध है उनसे संबंधित इन तीनों कथनों पर विचार करना है। राज्यपाल केंद्र सरकार का नामित व्यक्ति होता है, पहला कथन कहता है। दूसरा है राज्यपाल का कार्यालय केंद्र सरकार के अधीन होता है। तीसरा कथन है राज्यपाल को केवल संविधान में उल्लिखित आधार पर ही निष्कासित किया जा सकता है। अब इन कथनों में से कौन सा, अर्थात एक या कौन से एक से अधिक सही है आपको बताना है। तो सही कथन का आपको चयन करना है। तो देखिए जो भारत के संविधान में प्रावधान है कि प्रत्येक राज्य के लिए एक राज्यपाल हो, हर राज्य के लिए एक राज्यपाल का प्रोविजन भारतीय संविधान में किया गया है और राज्य की कार्यकारी शक्तियां जो होंगी वो राज्यपाल में निहित होंगी, जो या तो स्वयं या अपने अधीनस्थ अधिकारियों के माध्यम से उन शक्तियों का प्रयोग करेगा। अब देखिए अनुच्छेद 155, अनुच्छेद 155 में कहा गया है कि किसी राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति किसके द्वारा होगी? राष्ट्रपति के द्वारा होगी। उसके हस्ताक्षर और मुहर युक्त जो अधिकार पत्र होंगे उसी के माध्यम से किसी भी राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति होगी, जिसका अर्थ है कि राज्यपाल केंद्र सरकार के द्वारा नामित व्यक्ति होता है। इसलिए अगर एक कथन एक पर आप विचार करेंगे तो आपको लगेगा कि कथन एक बिल्कुल सही है, केंद्र सरकार के द्वारा नामित व्यक्ति ही राज्यपाल होता है। यद्यपि राज्यपाल की जो नियुक्ति होती है वो राष्ट्रपति अर्थात केंद्र सरकार के द्वारा की जाती है, लेकिन वह भारत सरकार के अधीन कार्यरत नहीं है, अर्थात वो भारत सरकार के अधीन नहीं होता है। सर्वोच्च न्यायालय द्वारा यह माना गया कि राज्यपाल का कार्यालय भारत सरकार के अधीन है, अतः कथन दो सही नहीं है। जो सर्वोच्च न्यायालय कहता है कि केंद्र सरकार के अधीन होता है राज्यपाल का कार्यालय, तो देखिए सर्वोच्च न्यायालय द्वारा यह माना गया कि राज्यपाल का कार्यालय भारत सरकार के अधीन है, अतः दो कथन सही नहीं है। साथ ही अनुच्छेद 156 की अगर बात करें, अनुच्छेद 156 में प्रावधान है कि राज्यपाल राष्ट्रपति की इच्छा तक पद पर बना रहेगा। जिन आधारों पर राज्यपाल को हटाया जा सकता है वे संविधान में निर्धारित नहीं है, इसलिए राष्ट्रपति किसी भी समय बिना कोई कारण बताए और बिना कारण बताने का अवसर दिए राज्यपाल को पद से हटा सकता है। अतः जो कथन तीन है वो भी सही नहीं है, तो ये कथन तीन भी गलत हो जाएगा। इस लिहाज से अगर देखें तो इसके अतिरिक्त जो बीपी सिंघल बनाम भारत संघ एक मामला था जिसमें यह कहा गया है कि हालांकि प्रसाद पर्यंतता को समाप्त करने के लिए कोई कारण निर्धारित करने की आवश्यकता नहीं है, जिसके परिणाम स्वरूप राज्यपाल को निष्कासित किया जाता है, अनुच्छेद एक सौ छप्पन एक का प्रयोग मनमाने ढंग से, सनकपूर्ण या अनुचित तरीके से प्रयोग नहीं किया जा सकता। तो इस लिहाज से अगर विकल्प का आपको चयन करना हो तो ये दोनों कथन गलत हो जाते हैं और केवल एक सही होने की वजह से विकल्प ए का आप चयन करेंगे। अगले प्रश्न की तरफ चलें तो अगला प्रश्न है, किसी राज्य के राज्यपाल के पास निम्नलिखित में से किस मामले में संवैधानिक विवेकाधिकार नहीं है? ऑप्शन ए, राष्ट्रपति के विचारार्थ किसी विधेयक का आरक्षण। ऑप्शन बी, किसी भी दल के पास स्पष्ट बहुमत न होने पर मुख्यमंत्री की नियुक्ति। ऑप्शन सी, राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाने की सिफारिश। ऑप्शन डी, राज्य के प्रशासनिक और विधायी मामलों के संबंध में मुख्यमंत्री से जानकारी मांगना। तो दरअसल अनुच्छेद एक सौ तिरसठ, वन सिक्सटी थ्री, अनुच्छेद एक सौ तिरसठ के तहत अगर आप देखेंगे तो राज्यपाल अपनी शक्ति और कार्य का प्रयोग मुख्यमंत्री की अध्यक्षता वाली मंत्री परिषद की सहायता और सलाह पर करता है। हालांकि कुछ ऐसे मामले हैं जिन मामलों में राज्यपाल के संवैधानिक विवेक का जो होता है, संविधान में उल्लेखित स्पष्ट जो विवेक है, उसका प्रयोग किया जा सकता है। वो कौन से मामले हैं? तो अगर राष्ट्रपति के विचारार्थ किसी विधेयक का आरक्षण करना है तो वो इसके विवेकाधिकार में होगा। राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाने की सिफारिश करना हो, निकटवर्ती केंद्र शासित प्रदेश के प्रशासक के रूप में कार्य करने की बात हो, या असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम सरकार द्वारा एक स्वायत्त जनजातीय जिला परिषद को खनिज अन्वेषण के, के लिए लाइसेंस से प्राप्त होने वाली जो रॉयल्टी है, उस रॉयल्टी के रूप में जो देय राशि का निर्धारण करना हो, तो ये कुछ ऐसे मामले हैं जिसका उल्लेख राज्यपाल के संवैधानिक विवेक के अंतर्गत किया गया है। साथ ही आप देखें जो राज्य के प्रशासनिक और विधायी मामले में मामले के संबंध में मुख्यमंत्री से अगर जानकारी मांगना हो, यह भी है। साथ ही मुख्यमंत्री की नियुक्ति तब होती है जब किसी भी पार्टी के पास राज्य विधानमंडल में स्पष्ट बहुमत नहीं होता है, या जब कार्यालय में मुख्यमंत्री की आकस्मिक मृत्यु हो जाती है और कोई स्पष्ट उत्तराधिकारी नहीं होता है। तो यह एक ऐसा मामला है जिसमें राज्यपाल के पास परिस्थिति जन्य विवेक है, न कि संवैधानिक विवेक। कोई मामला राज्यपाल के विवेक के अंतर्गत आता है या नहीं, इसका निर्णय राज्यपाल को करना होता है और उसका निर्णय अंतिम होता है। इस लिहाज से अगर विकल्प की बात करें तो विकल्प बी इस लिहाज से सही उत्तर होगा। किसी भी दल के पास स्पष्ट बहुमत जब नहीं होता है तो मुख्यमंत्री की नियुक्ति के लिए राज्यपाल को जो विवेकाधिकार है वो इसके अंतर्गत यह सम्मिलित है, तो बी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है कि राज्यपाल की विधायी शक्तियों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन, संविधान राज्यपाल को राज्य विधानसभा को बुलाने, भंग करने और सत्रावसान करने का अधिकार प्रदान करता है। दूसरा कथन है, राज्यपाल मंत्री परिषद की सहायता और सलाह पर राज्य विधानसभा को बुलाने की शक्ति का प्रयोग करता है।
उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है? तो दरअसल देखिए, जो संविधान का अनुच्छेद 174 है, 174, यह राज्यपाल को राज्य विधानसभा को बुलाने, उसको भंग करने, सत्रावसान करने का अधिकार ये 174 जो अनुच्छेद है वो प्रदान करता है। इस लिहाज से अगर देखेंगे कि तो पहला कथन जो आपका है वो बिल्कुल सही है। राज्यपाल अनुच्छेद 163 वहीं अगर देखें तो 163 के तहत उपर्युक्त शक्तियों का प्रयोग करता है, जो कहता है कि राज्यपाल मुख्यमंत्री की अध्यक्षता वाली मंत्रिपरिषद की सहायता से और सलाह पर कार्य करता है। तो इस लिहाज से देखें तो कथन दो भी सही है। इसके अतिरिक्त वर्ष 2016 में नबाम रेबिया बनाम बमांग फेलिक्स बनाम डिप्टी स्पीकर मामले, जो कि अरुणाचल प्रदेश विधानसभा का मामला था, उसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सदन को बुलाने की शक्ति पूरी तरह से राज्यपाल में निहित नहीं है और इसका उपयोग मंत्रिपरिषद की सहायता और सलाह से किया जाना चाहिए, न कि स्वयं की मर्जी से। अतः अगर विकल्प के लिहाज से देखें तो विकल्प सही है, अर्थात एक और दो दोनों कथन यहाँ पर सही है। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो अगला प्रश्न है कि संविधान द्वारा प्रदत्त शासन की संसदीय प्रणाली के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन, मुख्यमंत्री राज्य का वैधानिक कार्यकारी प्रमुख होता है। दूसरा, राज्यपाल राज्य का वास्तविक कार्यकारी प्रमुख होता है। उपयुक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक या दो दोनों, या विकल्प डी न तो एक न ही दो। तो दरअसल संविधान में प्रावधान है कि प्रत्येक राज्य के लिए एक राज्यपाल होगा और राज्य की कार्यकारी शक्तियां राज्यपाल में निहित होंगी, जो या तो स्वयं या अपने अधिक अधीनस्थ जो अधिकारी होंगे उनके माध्यम से वो उन शक्तियों का प्रयोग करेगा। वह वैधानिक कार्यकारी अर्थात जो विधि द्वारा स्वीकृत है या राज्य का नाम मात्र का प्रमुख है, इसलिए कथन दो देखेंगे तो वो सही नहीं है। राज्यपाल वास्तविक कार्यकारी प्रमुख नहीं होता है, बल्कि वो कैसा प्रमुख होता है तो वो वैधानिक कार्यकारी या राज्य का नाम मात्र का प्रमुख होता है। साथ ही अगर आप देखें जो हालांकि मुख्यमंत्री और उनके जो मंत्री हैं राज्यपाल की मर्जी तक ही पद पर बने रहते हैं। राज्यपाल अपनी कार्यकारी शक्ति का प्रयोग मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में मंत्रिपरिषद की सहायता और सलाह से ही करता है। शासन की संसदीय प्रणाली में मुख्यमंत्री राज्य सरकार का एक निर्वाचित प्रमुख होता है, जो कि वास्तव में वास्तविक होता है। कार्यकारी या राज्य का वास्तविक प्रमुख मुख्यमंत्री होता है। तो वास्तविक कार्यकारी अधिकार जो होंगे वो मुख्यमंत्री के पास है। अतः कथन जो एक है वो सही नहीं है, क्योंकि मुख्यमंत्री राज्य का वैधानिक प्रमुख नहीं होता बल्कि वो वास्तविक प्रमुख होता है। इस लिहाज से यह गलत है। तो इस लिहाज से अगर विकल्पों का चयन करना हो तो इसमें ना ही एक और ना ही दो, अर्थात डी विकल्प बिल्कुल सही है। तो चलते हैं अब आज के अभ्यास प्रश्न की तरफ। तो आज का अभ्यास प्रश्न है जिसकी जिम्मेदारी आपकी है, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है अपने कमेंट के माध्यम से। आज का अभ्यास प्रश्न आपके लिए है कि राज्य कार्यकारिणी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन, संविधान अनुच्छेद 164 के तहत मुख्यमंत्री के चयन और नियुक्ति के लिए विशिष्ट प्रक्रियाओं का प्रावधान करता है।
दूसरा कथन, सरकार की संसदीय प्रणाली की परंपराओं के अनुसार राज्यपाल को राज्य विधानसभा में बहुमत दल के नेतृत्वकर्ता को मुख्यमंत्री नियुक्त करना होता है। तीसरा कथन, राज्यपाल किसी भी परिस्थिति में मुख्यमंत्री के चयन और नियुक्ति में अपना व्यक्तिगत निर्णय नहीं ले सकता है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में उपर्युक्त विकल्पों का चयन करके देना है। विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों, विकल्प डी केवल दो और तीन। तो उम्मीद है आप सही और सटीक जवाब देंगे। तो लड़ते रहें, अपने लक्ष्य की ओर बढ़ते रहें। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।